हर हर महादेव तो चलिए आज हम देखने वाले है महादेव जी का भुले नाद का ड्राइंग सिर्फ X, Y, Z की मुदद से देखे किस तरह से पहले हम इस तरह से X का शेप निकाल लेंगे ध्यान रखेगा इस X का नीचे वाला हिस्सा तीन गुना है उपर वाले हिस्से के मुकाबले अब चलिए इसी की नीचे थोड़ी सी जगा छोड़कर हम Y का शेप निकालेंगे ध्यान रखेगा Y का शेप हमें कुछ इस तरह से निकालना है थोड़ा सा गोला करे Y होना चाहिए इसी की नीचे फिर से थोड़ी सी जगा छोड़के हम Z का शेप कुछ इस तरह से ड्रो करेंगे देखिए इस प्रकार से हमने XYZ निकाल लिए चलिए शुरुआत करते हैं बोरेनाज जी का ड्रोइंग बनाने के लिए X के नीचे वाले हिस्सों को इस तरह से गोला कार लाइन खीच के जोड़ देंगे ताकि उनका चेहरा बन सके और उपर वाला X का हिस्सा भी इस तरह से जोड़ देंगे ताकि उनका बालों का जुड़ा बन सके यहाँ से उनके हम थोड़े से बाला भी निकाल लेंगे यहाँ पे उनके कान आएंगे यह इदर वाला कान यह कानों में कुंडल वगेरा अब जो X का अंदर वाला नीचे वाला हिस्सा है उसी में हम उनका चेहरा बनाएंगे कुछ इस तरह से देखिए कितने आसानी से उनका चेहरा बन गया अब Y शेप में से हम नाग देवता जी बनाएंगे जो महादेव जी के गले में विराजमान होते है कुछ इस तरह से हमें बस Y को आउटलाइन ही करना है पर ज़रा तरीके से देखिए कुछ इस प्रकार से अब नाग देवता के हम पूछ बनाएंगे Y शेप का नीचे वाला हिस्सा इस्तिमाल करके देखिए कितने आसानी से अब यहाँ से हम उनका गला जोड देंगे सिंपल तरीके से और एक बार उनके जुडे के पास हम चान्द का आकार भी निकाली लेंगे देखिए कितने आसानी से और यहां से उनके जोड़े पर हम कुछ रुद्राक्ष, मालाई वगरा भी दिखा सकते हैं अब चलते हैं जेड़ शेप की तरप जेड़ का जो ये वाला हिस्सा है नीची का उसी में से हम उनके पैर बनाएंगे देखिए कितने आसानी से बस आप को ड्राइंग स्टेप बाई स्टेप बनाना होगा कुछ इस तरह से देखिए अब उनके पूरे पैर हम आभी नहीं बनाएंगे क्योंकि आभी हमें उनके हाथ बनाने हैं देखिए यहां से हम उनके कंधे बनाएंगे और यहाँ से उनके हाथ अब वो ध्यान आवस्ता में बैठे हैं तो उनके हाथ भी ऐसे पईर वपर रखे हुए हम निकालेंगे थोड़े से मसल्स वगेरा भी उनके हम दिखा सकते हैं कुछ इस तरह से एकदम सीधे हाथ न निकालते हुए कुछ थोड़े से मसल साम उस पर दिखाएंगे अब उनके हाथो उपर बाजव उपर हम रोद्राक्ष मालाई वगेरा इस तरह से दिखा सकते है देखिए कितने आसानी से और यहाथ से उनके हम ध्यान मुद्रा में बैठे हुए हाथ बनाएंगे जो हाथों की मुद्रा है वो कुछ इस तरह से है एदम शान्ती में ध्यान मुद्रा में वो बैठे है यहाँ पर भी रोद्राक्ष मालाई वगेरा और दूसरा वाला हाथ भी कुछ उस तरह से पसमी रिपीटी करना है देखिए बहुत ही सिंपल सा यह ड्राइंग है महादेव जी का भोले नाज जी का एकसवाज जेड की मदद से हम बहुत ही आसान इसे बना सकते हैं अब देखिए जेड की नीचे वाले हिस्से से हम उनके पैर बनाएंगे बिल्कुल उनके हाथों के नीचे से क्योंकि उपर से हाथ आएंगे और जेड की यहाँ से हम उनकी धोती वागेरा जो उन्होंने पहनी होती है शेर की खाल वागेरा उस तरह से हम दिखाएंगे यह उनका दूसरा वाला पैर इस हाथ की नीचे यहाँ से हम उनकी धोती वागेरा उस पर सिलुट वग्यरा इस तरह से आम दिखा सकते हैं देखिए जेड में से उनकी धोती पैर वग्यरा बन गए यहाँ पर उनकी नाबी आएंगी और यहाँ से आम उनकी बोड़ी दिखाएंगे कुछ इस तरह से धोती सुन्दर सा ड्राइंग होने वाला है ध्यान से दिखिएगा अब महादेव जी ध्यान मुद्रा में बैटे है तो उनके पैर कुछ इस तरह से आएंगे पीछे वाला पैर भी हमें थोड़ा सा दिखिएगा दिखिए और जो जेड की लाइन उनके पैरों के बीच में आ रही थी उसे में से हम उनके पैरों में कुछ इस तरह से कड़ाव अगेरा दिखा सकते है कुछ डिजाइन बना कर और यहाँ से एक बार उनके बाल हम जोड़ देंगे नीचे कंदों से कि कुछ बाल लहराते हुए इस तरह से दिखा सकते हैं एक बार हम उनके बाल काले कर ही लेते हैं आपको ये ड्रोइंग पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजिएगा अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए ताकि डेली हमारी मुलाकात हो सके देखिए कितने आसानी से हम संदर तरीके से इस ड्रोइंग को कलर भी करने वाले हैं ध्यान से दिखिएगा और यहां से उनके जूडे में से गंगाजी बहते हुए अब दिखिएगा उनकी आखे नाग मुह हम बनाएंगे अब ध्यान मुद्रा में है वो बैठे हुए तो उनके आखे भी संदर से हमें निकालनी होगी कुछ इस तरह से विलकुल ध्यान से निकाल लिएगा आप भी विलकुल शांती से देखिए कितने आसानी से संदर से उनके आखे बन गई यहाँ पर हम उनकी तीसरी आख बनाएंगे और उसी की पीछे उनका दिलक वगेरा देखिए यहाँ पराएंगे उनकी नाग उसी की नीचे उनके ओट थोड़ी सी स्मायल के साथ देखिए अब चलते हैं नाग देवता की तरब उनकी भी आखे जी वोगेरा उनके शरीर पर डिजाइन्स वोगेरा हम दिखा सकते हैं जो वाईकी एक डंडी बीच में आ रहे थी वो भी इस डिजाइन की वज़े से छुप जाएगी देखिए कितने आसानी से नाक देवता जी बन गए अब शंकर जी है महादेव जी है तो उनके साथ त्रिशुल भी हमें दिखाना ही होगा देखिए कितने आसानी से हम लाइन कहा से कहा तक आएगी और उसी पर लगा हुआ हम डमरू भी दिखाएंगे इस तरह से दिखिए ये डमरू हमें आदा ही दिखेगा क्योंकि आदा डमरू हातों की पीछे चिप जाएगा ये रुद्राक्ष मालाय वगेरा उनके हातों पर गले में महादेव जी को शंकर जी को रुद्राक्ष मालाय पसंद थी पसंद है देखिए कितने आसानी से अब जो चोटे मोटे करेक्शन्स रहे गया है वह हम पूरे कर लेंगे अब सुन्दर तरीके से हम इस ड्राइंग को कलर करेंगे आप भी शान्ती से आराम से इस ड्राइंग को बनाईएगा इलकुल समय निकाल कर बहुती सुन्दर सा ये ड्राइंग आपका भी होगा ये मेरा वादा है आपसे बस स्टेप बस स्टेप साब फॉलो कीजिएगा देखिए एक सुवाई जेड की मदद से कितने आसानी से हमने शंकर भगवान जी का महादेव जी का बोले नात का रॉइंग मना दिया देखिए हर हर महादेव